यस हेलो स्टूडेंट्स, आइए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आ, ये क्वेश्चन आपके JEE Main 2024 में पूछा गया 27 जैन को, ठीक है ना। क्वेश्चन है if cos 2x minus a sin x is equal to 2a minus 7 then range of a। इस तरह का कभी भी क्वेश्चन हो तो सबसे पहले आप ट्राई करो कि या तो साइन में कन्वर्ट कर लें या कॉस में कन्वर्ट कर लें, है ना। तो यहाँ पे cos 2x है तो साइन में कन्वर्ट कर लेते हैं। cos 2x क्या हो जाएगा, 1 minus two sine square x minus a sine x is equal to two a minus seven हो जाएगा, राइट। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसको साइन एक्स के टर्म में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, two sine square x plus a sine x, ठीक है, और इधर हो जाएगा plus two a minus eight is equal to zero. अब क्वाड्रेटिक फॉर्मूला आपको पता है, a x square plus b x plus c equal to zero के लिए क्या होता है quadratic formula, x is equal to minus b plus minus b square minus four a c का square root divided by two a, ठीक है। अब यहां से अगर हम साइन एक्स फाइंड आउट करना चाहें तो साइन एक्स क्या हो जाएगा, so this is equal to minus a plus minus b square, तो ए स्क्वायर माइनस फोर टू जा एट, टू ए माइनस एट का स्क्वायर रूट, है ना, and divided by two a, और ए के जगह पे यहाँ पे दिया हुआ ना ए is to, तो टू टू जा फोर, सो टू इंटू टू, ठीक है। अब फाइनली अगर इसको सिंप्लीफाई करें यहाँ पे तो क्या हो जाएगा हमारे पास, minus a plus minus minus a plus minus a square minus sixteen a, a square minus sixteen a and plus sixty four का स्क्वायर रूट डिवाइडेड बाई कितना है, फोर है, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, माइनस ए प्लस माइनस, इसको लिख सकते हैं क्या, a square minus two into eight into a, है ना, एंड प्लस एट स्क्वायर, देखो परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है यहाँ पे, डिवाइडेड बाय फोर, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा finally, minus eight plus minus a minus eight का होल स्क्वायर का square root and divided by four, ठीक है। जनरली हम लोग क्या जानते हैं कि अगर एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट होता है तो लिखते हैं mod x, right, and mod x is equal to x होता है जब x greater than zero and minus x जब x less than zero, ठीक है, यही चीज होता है ना। तो यहाँ पे हम लिखते हैं minus a plus minus mod of a minus eight divided by four, ठीक है। अब यहाँ पे आप बहुत सारे केसेस ले सकते हो, कब ये चीज यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, क्या आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो कि x minus ए का mod is equal to x minus a, कब, जब x minus a greater than zero, है ना, और माइनस एक्स माइनस ए कब, जब x minus a less than zero, ये चीज अप्लाई कर सकते हो। सो इसमें आप बहुत सारे केसेस ले सकते हो, ठीक है ना।
जनरली हमें क्या मिलेगा यहाँ से, तो माइनस ए प्लस माइनस। अब देखो यहाँ पे दो चीजें हैं, अगर या तो प्लस मिल जाए ए माइनस एट या माइनस मिल जाए, क्योंकि यहाँ पे प्लस माइनस है तो इसको प्लस माइनस से कर ही देगा, दोनों चीजें हैं ना यहाँ पे प्लस माइनस, तो यहाँ पे एक बार ले लेते हैं प्लस और एक बार लेते हैं माइनस, ठीक है। तो हमारे पास क्या मिलेगा, यस माइनस ए, अगर मान लो केस फर्स्ट लेते हैं जब प्लस ले रहे हैं तो minus A plus A minus eight divided by two, A से ए कट गया, so minus eight by two, minus eight by four ना, which is equal to two, ये हमारे पास क्या होगा, ये फोर है, ठीक है, सो माइनस टू आ गया। That means ये किसका वैल्यू था, साइन एक्स, साइन एक्स बराबर आ गया माइनस टू, जो कि पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि साइन का वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में आता है, तो ये वाला तो पॉसिबल केस नहीं है, ठीक है ना। अब दूसरा केस लेते हैं जब इसको माइनस ले लें, है ना, जब माइनस लेंगे तो क्या हो जाएगा, minus A minus A minus eight divided by four, इसको सिंप्लीफाई करें तो minus A minus A plus eight divided by four, so finally हमारे पास minus two A plus eight divided by four, ये हमारे किसका वैल्यू है, साइन एक्स का, ठीक है। और हमें क्या पता है कि साइन एक्स का वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में ही होता है, लाई करता है, तो क्या हो जाएगा, minus two A plus eight divided by four, one and minus one के बीच लाई करेगा, तो ये क्या लिख सकते हैं इसको, minus four minus two A plus eight less than equal to four. फिर यहाँ से क्या आ जाएगा, अगर सब में माइनस एट कर दें तो माइनस ट्वेल्व, यहाँ से हो जाएगा माइनस टू ए और यहाँ से हो जाएगा माइनस फोर। अब क्या करते हैं, माइनस टू से डिवाइड कर देंगे, सो माइनस टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा ये सिक्स। अब जब भी नेगेटिव क्वांटिटी से हम मल्टीप्लाई या डिवाइड करते तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज हो जाता है, तो ये हो जाएगा ऐसे, ठीक है। उसके बाद ये हो जाएगा ए एंड ये हो जाएगा टू, राइट। That means यहां से क्या आया हमारे पास, सो ए का रेंज आया टू से बड़ा होगा एंड सिक्स, यानी टू और सिक्स के बीच में होगा ए का वैल्यू, सो टू एंड सिक्स, यानी option B will be, option second will be correct. I hope कि ये सॉल्यूशन आपको समझ में आया हो। Thank you.